हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। अगर लॉकडाउन में बोर हो रहे हैं और समझ में नहीं आता कि क्या करें तो ये Chinese सॉस आप सबों के लिए है। मैंने इंग्रेडिएंट में थोड़ा हेर फेर करके इसे अपने इंडियन टेस्ट बड के हिसाब से तैयार किया है। बहुत ही मज़ेदार बनता है, बहुत ही चटखारेदार बनती है और ये सॉस अपने इंडियन कुजीन के साथ भी बहुत मज़े की लगती है। तो इसे बनाते हैं, उम्मीद है आपको ये Recipe पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमने यहाँ पर चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ कर लिया है। तो ये एक तरह की कटोरियों में सामान निकालने का पर्पस ये है कि आपको समझ में आ जाए कि इसका रेशियो क्या होगा। तो यहाँ पर दो छोटे प्यालियों में मैंने पानी डाला है। उसी कप से एक कप छोटी प्याली जो है उसमें मैंने सिरका डाला है। ये एप्पल साइडर विनेगर है। एक कप चीनी लिया है मैंने, एक टेबल स्पून चिली सॉस है, एक टेबल स्पून क्रश्ड चिली है और एक टेबल स्पून सोया सॉस है। यहाँ पर एक मिर्च है जो रोज़मर्रा इस्तेमाल घरों में होती है, उसको मैंने बॉयल करके और बारीक कतर लिया है।
ये बिल्कुल ऑप्शनल है।
चार जौएँ लहसुन की हैं जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। तो इतने सारे चीज़ों के अलावा भी नमक इस्तेमाल होगा, तो इन चीज़ों को रेडी कर लेना है।
एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल होगा।
एक मीडियम साइज़ भगोना या सॉस पैन लेना है जिसमें हम सारे प्रोसेस करेंगे। तो एक एक करके उसमें सारे चीज़ों को डालना है। अब इस मिक्सचर को मीडियम फ्लेम पर रखें और सॉस के मटेरियल में बॉयल आने तक इसे मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। जैसे ही ये उबलने लगे हम फ्लेम को धीमा कर देंगे और धीमी आंच पर ही सॉस के पूरे प्रोसेस को हमें करना है।
यहाँ पर हम सॉस को लगातार चलाते रहेंगे ताकि नीचे चीनी ना जमने पाए। अगर नीचे चीनी जम जाएगी तो वो जल सकती है। अब दूसरी तरफ हम इसको थिकन करने के लिए कॉर्नफ्लोर लेंगे। तो हमने यहाँ पर एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर लिया है और इसे रूम टेम्परेचर वाले प्लेन पानी से हम घोल लेंगे ताकि इसमें लंप ना पड़े। तो यहाँ पर मैं लगभग उससे दो या तीन गुना ज़्यादा पानी डालकर लगातार चलाते हुए इसे घोल लूँगी। यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि सॉस में कभी भी कॉर्नफ्लावर का पाउडर ऊपर से नहीं डालना चाहिए, वरना उसमें गांठें बन जाएंगी। हमेशा इसी तरह से घोल कर ही उसमें मिलाना होता है। तो ये घोल आप बनाकर तैयार कर लें और उसे एक तरफ रख दें। अब इधर देखते हैं,
पाँच मिनट तक हमारा ये मिक्सचर बॉयल हो चुका है। तो फ्लेम को अब कर देना है बंद और यहाँ पर कुछ और चीज़ें हमें डाल लेना है।
ऐसी एक सॉस तो हर घर में मौजूद होना ही चाहिए। ये सॉस पकौड़े के साथ और समोसे के साथ भी बहुत मज़े का लगता है और Chinese कुजीन का रिवाज तो आजकल हर घर में बढ़ता ही जा रहा है।
जो लहसुन हमने क्रश करके रखा था वो इसमें मिला लेना है। हमने एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर में थोड़ा सा पानी डालकर इसकी सैलरी बना ली है, तो अब ये इसमें डाल लेना होगा।
Chinese चिल्ली पिकल्स की एक Recipe हमारे यूट्यूब चैनल पे मौजूद है, तो मैं इसका लिंक अभी यहाँ ऊपर आई बटन में प्रोवाइड कर रही हूँ, आप उसे ज़रूर देख लें। और जिन लोगों ने पहली बार हमारे चैनल को विज़िट किया है वो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धीमे फ्लेम पर इसे फिर से एक मिनट हमें गरम कर लेना है और आप देख सकते हैं ये हमारा Chinese सॉस बिल्कुल तैयार हो गया है। इसका टेस्ट बहुत ही खट्टा मीठा टेस्टी होता है और ये बरसों आपके फ्रिज में रह सकता है और बाहर में भी रखें तो कम से कम एक महीने तो ये यूं ही पड़ा रहेगा
और ख़राब नहीं होगा, क्योंकि इसमें सिरका डाला गया और सिरका नेचुरल प्रिजर्वेटिव होता है।
अब फ्लेम को कर देना है बंद और इसे ठंडा होने देना है।
ध्यान रखें कि इसे ओवर कुक हरगिज़ नहीं करना है, वरना ये सॉस के बजाय कस्टर्ड बन जाएगा और ठंडा होने के बाद भी ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, तो इसे थोड़ा पतला ही उतार लेना चाहिए। और इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल शहद जैसी ही होनी चाहिए, उससे गाढ़ा ये ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा।
आप इसकी धार देखें, इसका टेक्सचर और कलर देखें, ये है ही इतना शानदार और बनाने में भी इतना आसान है। जब आप इसे बनाएंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि आपने इसे इतनी आसानी से बना लिया, क्योंकि इसका बनाना इतना आसान है। बच्चे भी इसे बना लें।
तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये कितना ज़बरदस्त सॉस बना है और बहुत ही कम लागत से, बहुत ही कम समय में, बिना किसी टेंशन के। तो आप भी बनाएं इसे और इसे अगर पसंद करें तो अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। उम्मीद है आज की Recipe को आपने बहुत बहुत एंजॉय किया होगा। तो हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। Thank you for watching my video. Bye bye.